गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम लोग देखते हैं मंत्रिपरिषद तथा मंत्रिमंडल में अंतर। Distinction between council of ministers and cabinet यह क्या है? भारत के संविधान में Cabinet शब्द का प्रयोग नहीं किया गया है। संविधान के अनुच्छेद 74 में मंत्रिपरिषद की व्यवस्था की गई है। मंत्रिपरिषद की अपेक्षा मंत्रिमंडल शब्द का प्रयोग किया जाता है, परंतु इन दोनों में व्यापक अंतर है, जो निम्नलिखित है। तो किन किन में अंतर है? मंत्रिपरिषद और मंत्रिमंडल में। तो क्या अंतर है? चलिए आगे देखते हैं। एक नंबर है, मंत्रिपरिषद एक व्यापक अथवा बड़ी संस्था है, परंतु मंत्रिमंडल मंत्रिपरिषद की एक अंतरंग समिति के समान है। दूसरा नंबर, मंत्रिपरिषद में सभी मंत्री शामिल होते हैं, परंतु मंत्रिमंडल में कुछ प्रभावशाली प्रशासनिक सूझबूझ वाले अनुभवी तथा कुशल वरिष्ठ मंत्री ही शामिल किए जाते हैं। तीसरा नंबर, मंत्रिपरिषद के सदस्य नीतियों का निर्माण नहीं करते, नीतियों का निर्माण करना मंत्रिमंडल का कार्य है। चौथा नंबर, मंत्रिपरिषद में सदस्यों की संख्या बहुत अधिक अर्थात साठ पैंसठ के लगभग होती है। मंत्रिमंडल में सदस्यों की संख्या अपेक्षाकृत थोड़ी होती है, अर्थात सोलह सत्रह मंत्री उसमें शामिल होते हैं। पाँच नंबर, मंत्रिमंडल जो भी नीतियाँ बनाता है तथा निर्णय लेता है, वे नीतियाँ तथा निर्णय सारे मंत्रिपरिषद के समझे जाते हैं तथा सभी मंत्रियों को उनका पालन करना पड़ता है। छः नंबर, मंत्रिमंडल के सदस्यों की लोकसभा की ओर जिम्मेदारी संयुक्त और सामूहिक होती है, जबकि मंत्रिपरिषद परिषद में शामिल राज्य मंत्री और उपमंत्री केवल अपने प्रशासनिक विभागों के कार्यों के लिए जिम्मेदार होते हैं। लेकिन लोकसभा द्वारा मंत्रिमंडल के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव पास होने पर पूरी मंत्रिपरिषद को इस्तीफा देना होता है। सात नंबर, प्रधानमंत्री समय समय पर मंत्रिमंडल की बैठकें बुलाता रहता है। सप्ताह में एक बार प्रधानमंत्री मंत्रिमंडल की बैठक बुलाता है, परंतु पूर्ण मंत्रिपरिषद की बैठक औपचारिक रूप से बहुत कम बुलाई जाती है। आठ नंबर, संविधान के अनुच्छेद 74 में मंत्रिपरिषद की व्यवस्था की गई है। मंत्रिमंडल शब्द का प्रयोग संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बावन में किया गया है, जिसके अंतर्गत कहा गया है कि मंत्रिमंडल के लिखित परामर्श पर ही राष्ट्रपति आपात स्थिति की घोषणा करेगा।
नौ नंबर है, मंत्रिपरिषद के सदस्यों के वेतन में भी अंतर होगा। मंत्रिमंडल के सदस्यों को दूसरे मंत्रियों की तुलना में अधिक वेतन दिया जाता है। तो बच्चों, यह था मंत्रिपरिषद तथा मंत्रिमंडल में अंतर। आगे हम लोग देखते हैं मंत्रिपरिषद और मंत्रिमंडल के कार्य, Functions of the cabinet and council of ministers. ये क्या है? भारत में संसदीय सरकार की स्थापना की गई है। राष्ट्रपति तो नाम मात्र का अध्यक्ष है, वास्तव में Cabinet ही वास्तविक कार्यपालिका है और वही राष्ट्रपति की सारी शक्तियों का प्रयोग करता है। प्रशासन का कोई ऐसा क्षेत्र नहीं है जिस पर मंत्रिमंडल निर्णय ना करता हो। सभी कार्यों में मंत्रिमंडल का निर्णय ही अंतिम होता है। मंत्रिमंडल की शक्तियों का मंत्रिमंडल की शक्तियाँ अथवा कार्य निम्नलिखित है। तो इस तरह से हम लोग देखेंगे कि मंत्रिमंडल की कौन-कौन सी शक्तियाँ हैं या मंत्रिमंडल को कौन-कौन सा शक्तियाँ प्राप्त है। रा, एक नंबर है राष्ट्रीय नीति का निर्माण कैसे किया जाता है। आम चुनाव के पश्चात जिस राजनीतिक दल को बहुमत प्राप्त होता है उसी दल के हाथ में सत्ता आती है तथा वह अपने सिद्धांतों तथा चुनाव घोषणा पत्र के अनुसार शासन चलाने का प्रयास करता है। मंत्रिमंडल राष्ट्र की नीति का निर्माण करता है और यह स्पष्ट करता है कि वह किस तरह की आंतरिक व विदेश नीति के अनुसार शासन चलाएगा। नीतियों का निर्माण मंत्रिमंडल द्वारा किया जाता है तथा संसद द्वारा स्वीकृति प्रदान की जाती है। तो यह था राष्ट्रीय नीति का निर्माण कैसे होता है। दो नंबर है प्रशासन पर नियंत्रण। मंत्रिमंडल नीतियों के निर्माण के पश्चात उनके अनुसार कार्य करता है। प्रशासन पर नियंत्रण मंत्रिमंडल का होता है। प्रत्येक मंत्री किसी न किसी विभाग का अध्यक्ष होता है और उस विभाग का कार्य निर्माण नीतियों के अनुसार हो, इसका उत्तरदायित्व उस मंत्री का होता है। देश में शांति सुरक्षा बनाए रखना भी मंत्रिमंडल का कार्य है। तीसरा नंबर है विभिन्न विभागों का संबंध। मंत्रिमंडल शासन के विभिन्न विभागों का मार्गदर्शन करता है तथा उनके कार्यों में समन्वय स्थापित करता है। इसकी बैठकों में ही मंत्रियों तथा उनके विभागों में पैदा होने वाले विवादों को दूर किया जाता है तथा प्रशासन में एकता स्थापित की जाती है। चौथा नंबर, विदेशों के साथ संबंध। वर्तमान युग अंतर्राष्ट्रीयवाद का युग है। कोई भी देश कितना भी शक्तिशाली क्यों ना हो, अकेला नहीं रह सकता। दूसरे देशों के साथ संबंध स्थापित करने के लिए मंत्रिमंडल विदेश नीति का निर्माण करता है।
दूसरे देशों के साथ संधियाँ तथा समझौते राष्ट्रपति के नाम पर मंत्रिमंडल द्वारा किए जाते हैं। दूसरे देशों में राजदूतों की नियुक्ति तथा अपने देश में राजदूतों को स्वीकृति राष्ट्रपति मंत्रिमंडल के परामर्श के अनुसार करता है। संवैधानिक उपबंधों के अनुसार संसद की स्वीकृति के बिना राष्ट्रपति युद्ध तथा शांति की घोषणा नहीं कर सकता, परंतु वास्तव में यह कार्य भी मंत्रिमंडल के निर्णय के अनुसार ही किया जाता है। पांचवा नंबर है विधायी कार्य। सिद्धांत रूप में कानून निर्माण संसद का कार्य है, परंतु व्यवहारिक रूप में कानून निर्माण का कार्य संसद की स्वीकृति से मंत्रिमंडल ही करता है। मंत्रिमंडल संसद के सदस्यों से बनता है, इसलिए वह विधायी कार्य भी करता है। निम्न बातों से इन बात की पुष्टि होती है। तो किन किन बातों से इन बातों की पुष्टि होती है? एक नंबर है, कानून निर्माण में मंत्रियों का ही योगदान अधिक रहता है। दूसरा नंबर, संसद में लगभग 80% बिल मंत्रियों द्वारा रखे जाते हैं तथा अपने बहुमत के कारण वे उनको पास करवा लेते हैं। इस तरह से मंत्रियों का संसद पर नेतृत्व होता है। प्रत्येक मंत्री दोनों सदनों की कार्यवाही में भाग ले सकता है, परंतु उसे मतदान का अधिकार उसी सदन से प्राप्त होता है जिसका वह सदस्य हो। तीसरा नंबर, राष्ट्रपति संसद का अधिवेशन बुलाता है, उसकी तिथि निश्चित करता है तथा अधिवेशन की समाप्ति की घोषणा करता है, परंतु ये सब कार्य मंत्रिमंडल की सलाह से ही किए जाते हैं। चौथा नंबर, संसद में राष्ट्रपति द्वारा जो अभिभाषण दिया जाता है वह भी मंत्रिमंडल द्वारा तैयार किया जाता है। पाँच नंबर, संसद के अधिवेशन का कार्यक्रम मंत्रिमंडल ही तैयार करता है। छः नंबर, मंत्रिमंडल की इच्छानुसार ही राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करता है। सात नंबर, संसद में विधेयक किसी भी सदस्य द्वारा रखा जा सकता है। सॉरी, संसद में विधेयक किसी भी सदस्य द्वारा रखा जा सकता है, परंतु ऐसे किसी भी बिल के पास होने की कोई संभावना नहीं रहती यदि मंत्रिमंडल उसे विधेयक का विरोध करता हो। <coughs> यदि मंत्रिमंडल उस विधेयक का विरोध करता हो। आगे है छः नंबर, वित्तीय कार्य। मंत्रिमंडल का राष्ट्र की वित्त व्यवस्था पर पूरा नियंत्रण होता है। वित्त संबंधी सभी अधिकारों का प्रयोग मंत्रिमंडल द्वारा किया जाता है। इस शक्ति के अधीन संसद में प्रत्येक वर्ष की आमदनी और खर्च का ब्यौरा बजट के रूप में वित्त मंत्री पेश करता है। साधारण विधेयक कोई भी सदस्य पेश कर सकता है, परंतु धन विधेयक केवल मंत्री ही पेश करता है।
आगे है सात नंबर, नियुक्तियाँ। बड़े बड़े पदों पर नियुक्तियाँ राष्ट्रपति मंत्रिमंडल की सलाह से करता है। महान्यायवादी, नियंत्रक तथा महालेखा परीक्षक, चुनाव आयुक्त, राज्यों के राज्यपाल, उच्चतम न्यायालय तथा उच्च न्यायालय के न्यायाधीश एवं मुख्य न्यायाधीश आदि महत्वपूर्ण नियुक्तियाँ मंत्रिमंडल के परामर्श से ही की जाती है। आठ नंबर है न्यायिक कार्य। उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों की नियुक्तियाँ मंत्रिमंडल की सिफारिश पर ही राष्ट्रपति करता है। राष्ट्रपति अपने क्षमादान के अधिकार का प्रयोग भी मंत्रिमंडल की सलाह से करता है। नौ नंबर है परामर्श मानना आवश्यक। राष्ट्रपति राज्य का नाम मात्र का अध्यक्ष होता है। सिद्धांत रूप में उसको विस्तृत शक्तियां प्राप्त है, परंतु इन सभी शक्तियों का प्रयोग वह मंत्रिमंडल के परामर्श से ही करता है। सन 1976 में पास किए गए 42 संविधान कानून ने तो राष्ट्रपति के लिए मंत्रिमंडल का परामर्श मानना आवश्यक कर दिया है। तो बच्चों, यह था आपका मंत्रिपरिषद और मंत्रिमंडल के कार्य। आज मैं आप लोगों को इतना ही बतलाकर क्लास समाप्त करती हूँ। Thank you.